हैं The Earth News के साथ और मैं आपके साथ रोमी केरनी और मॉर्निंग अपडेट लेकर हाजिर हूँ। इस मॉर्निंग अपडेट की बात करें तो आज हम एक बार फिर जो है कोरोना का जो नया वेरिएंट ओमिक्रॉन जो है इस समय एक चर्चा का विषय बना हुआ है और उसी पर आज हम एक बार फिर बातचीत करने वाले हैं। आपको बता दें कि Jammu Kashmir एडमिनिस्ट्रेशन ने अब International traveller's को लेकर भी जो है प्रदेश सरकार को कड़ी नज़र बनाने के लिए कहा है। और साथ ही साथ अगर बात करें तो कल जो मुख्य सचिव हैं डॉक्टर अरुण कुमार मेहता ने एक जो संभागीय और जिला प्रशासन के साथ Jammu Kashmir और Kashmir दोनों एयरपोर्ट्स पर जो है विदेशों से आने वाले और साथ ही साथ विशेषकर अगर बात करें तो दक्षिण अफ्रीका यानी कि साउथ अफ्रीका से आने वालों की स्क्रीनिंग पर और साथ ही साथ और जो जोर देने की बात कही है। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि इस आपात स्थिति से निपटने के लिए अब पेड क्वारंटीन को भी जो है वो शुरू करने की बात कही गई है, यानी कि पेड क्वारंटीन सेंटर्स को बनाने की भी जो बात है वो कर दी गई है। इसके अलावा जो है स्वास्थ्य विभाग ने ओमिक्रॉन और अन्य म्यूटेशन का पता लगाने के लिए मेडिकल कॉलेज श्रीनगर और जम्मू में जीनोम जांच सुविधा स्थापित करने के लिए कहा है। और साथ ही साथ अगर बात करें तो कोविड टास्क फोर्स जो रहा है उसकी सोमवार को एक बैठक के दौरान जो है बताया गया है कि उन सभी देशों से आने वाले नागरिकों का टेस्ट करवाना है, जांच करवानी है, स्क्रीनिंग करवानी है, जो इस समय जो है जितने भी देश जो हैं घोषित किए गए हैं, रिस्क वाले देश जो हैं वो घोषित किए गए हैं। और वही अगर बात करें तो अगर कोई यात्री जो है नेगेटिव पाया जाता है तो उसे जो है सात दिन के होम क्वारंटीन पर भेजा जाएगा और उसके बाद आठ दिन बाद आठवें दिन जो है उसका एक बार फिर टेस्ट करवाया जाएगा। और संक्रमित होने पर यानी कि एक बार अगर पॉजिटिव पाया जाता है तो उसे क्वारंटीन करने के लिए जो है क्वारंटीन सेंटर्स में पंद्रह दिनों के लिए भेजा जाएगा और उसका सैंपल जो है आईसीएमआर की जो मान्यता प्राप्त लैब्स होंगी वहीं पर इस सैंपल्स को जो है भेजा जाएगा। तो कहीं ना कहीं जिस तरीके से लगातार अब जो तीसरी लहर का अंदेशा सताता नजर आ रहा है, तीसरी लहर का खतरा जो मंडरा रहा है, जिसके चलते जो है अब एक बार फिर Jammu Kashmir प्रशासन जो है कमर कसता हुआ नजर आ रहा है। हमने कल देखा कि किस तरीके से डीआरडीओ अस्पताल जो है वहां पर हलचल नजर आई थी। डीआरडीओ अस्पताल में जो है जितने भी स्टाफ मेंबर्स थे या पैरामेडिक था या डॉक्टर्स थे उन्हें वापसी वहां पर बुला लिया गया था। और ये अगर बात करें तो नए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर यानी कि एसओपीज की बात करें तो International traveller's के लिए जो है जो कि पहली तारीख यानी कि कल से फर्स्ट ऑफ दिसंबर से इसको लागू कर दिया जाएगा। और इसमें साफ तौर पर अगर बात करें तो इस वेरिएंट पर जो है खासी नज़र रखने की बात करी की गई है। और साथ ही साथ जो है ये कहा गया है कि जिस तरीके से जो अभी ट्रेवलर जो है यहाँ पर पहुंचेगा उसे जो है सबमिट करना पड़ेगा सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो है ऑनलाइन जो एयर सुविधा पोर्टल है उस पर जाकर जो है चौदह दिन पहले जो है उसे अपनी पूरी जानकारी जो है यहाँ पर साझा करनी पड़ेगी और उसके बाद जो है उसे वहाँ पर अपनी कोविड जो की रिपोर्ट है आरटीपीसीआर की रिपोर्ट यानी कि नेगेटिव रिपोर्ट जो है वो अपलोड करनी होगी। और ये टेस्ट बताया गया है कि विद इन 72 आवर्स जो है उसके अंदर अंदर का ही टेस्ट होना चाहिए, यानी कि बहत्तर घंटे के भीतर लिया गया टेस्ट की जो रिपोर्ट होगी वो साझा करनी होगी। और साथ ही साथ जिस तरीके से मैंने कहा कि हर विदेश से पहुंचने वाले यात्री को जो है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म जो है वो सबमिट करवाना होगा और अगर ऐसा नहीं होता है तो ही और she will be liable for criminal prosecution. तो साफ तौर पर जो है अंडरटेकिंग की बात की गई है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन की बात करें, गवर्नमेंट ऑफ India की बात करें तो थ्रू कंसर्न्ड एयरलाइंस जो है ये फैसला लिया गया है। और जिस तरीके से अर्लियर अप्रोच को अपनाते हुए, क्योंकि जिस तरीके से तीसरी लहर का खतरा जो मंडराता हुआ नजर आ रहा है, उसी की अप्रोच को अपनाते हुए ये फैसला जो है साफ तौर पर लिया गया है। और इसमें जो है जिस तरीके से अगर बात करें तो आरटीपीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट की मैंने बात की है, बहत्तर घंटे के भीतर जो है उसे वो सबमिट करवाने की बात की गई है। साथ ही साथ जो है स्पेसिफिक कंट्रीज जो कंट्रीज जो हैं इस समय बताया जा रहा है कि रिस्क पर हैं, उन कंट्रीज पर खासा ध्यान रखने की बात की गई है। उनके यहाँ पर अराइवल पर जो है खासकर जो है कोविड नाइन्टीन टेस्ट की बात की गई है। इसके साथ साथ जो है पेड क्वारंटीन को जो है लगातार बात की जा रही है। अगर नेगेटिव रिपोर्ट आती है तो सात दिन के क्वारंटीन होम क्वारंटीन पर भेजने के बाद आठवें दिन जो है दोबारा से रीटेस्ट की बात हो रही है। इसके साथ साथ जो है साफ तौर पर लगातार जो है ये बात की जा रही है कि Jammu और Kashmir दोनों के ही गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जो है आईसीएमआर की जो लैब्स हैं उन्हें एक बार फिर स्थापित करने की बात की जा रही है। और इन लैब्स के अंदर ही जो है साफ तौर पर जो है कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा है कि जो टेस्ट के सैंपल्स हैं वो भेजे जाएं और यहीं से जो टेस्टिंग है वो करवाने की बात हो रही है। तो लगातार जो है कहीं ना कहीं ये बात जो है साफ तौर पर हो रही है। और कहीं ना कहीं ये भी इसके साथ साथ ध्यान रखा जा रहा है कि जिन ट्रैवलर्स को अगर होम क्वारंटीन पर भेजा जाता है या सेल्फ मॉनिटरिंग हेल्थ मॉनिटरिंग के लिए भेजा जाता है और अगर उनमें साइंस जो है कोविड नाइन्टीन के डेवलप होते हुए नजर आते हैं या उनका वो टेस्ट जो है दोबारा करवाना चाहते हैं तो उनके लिए जो है नेशनल हेल्पलाइन नंबर जो है वन ज़ीरो सेवन फाइव जो है वो स्टार्ट कर दिया गया है। उस पर वो कॉल करके जो है ये जानकारी दे सकते हैं और इस पर जानकारी के साथ साथ जो है उन्हें जो है सारी सुविधाएं जो है वो मुहैया करवाई जाएंगी। तो साफ तौर पर कहीं ना कहीं Jammu Kashmir प्रशासन जो है कोरोना वायरस की तीसरी लहर से बचने के लिए लगातार प्रयास करता हुआ नजर आ रहा है। और इन प्रयासों की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं बड़े पैमाने पर जो है तैयारियां शुरू कर दी गई हैं और उन तैयारियों में देखा जा रहा है कि किस तरीके से जो है टेस्टिंग हो या स्क्रीनिंग हो, हर तरीके से ख्याल रखने की बात की जा रही है। और इसमें खासकर अगर बात करें स्वास्थ्य विभाग के अनुसार तो पिछले कुछ महीनों में सिर्फ जम्मू जिला में ही विदेशों से आने वाले साढ़े चार से लोग तकरीबन साढ़े चार सौ लोगों की जो है कोविड जांच की गई है, उनके घरों में जाकर उनकी जांच की गई है और इसमें अभी तक कोई भी पॉजिटिव जो है वो नहीं पाया गया है। तो एक अच्छी खबर है, अभी तक तो लगातार अच्छी खबर सामने आ रही है, परंतु जिस तरीके से सरकार कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहती है, क्योंकि जिस तरीके से जो ये म्यूटेंट जो कि जिसे ओमिक्रॉन बताया जा रहा है, ये लगातार सब बताया जा रहा है कि साउथ अफ्रीका से फैल रहा है, तो उस पर जो है खासी नज़र बनाए हुए है। और जिसके चलते कल हमने देखा था कि बड़ी हलचल जो है जम्मू में देखने को मिली थी। डीआरडीओ अस्पताल को दोबारा जो है रीएक्टिवेट कह सकते हैं कर दिया गया है। वहां पर बड़े पैमाने पर एक बार फिर स्टाफ यानी कि डॉक्टर और पैरामेडिक को वापस बुला लिया गया है और अगर कोई पॉजिटिव आता है तो उसे जल्द से जल्द जो है ट्रीटमेंट के लिए भेजा जाएगा और कोशिश की जाएगी कि उससे संपर्क में आए लोगों को भी जो है जल्द से जल्द ट्रीट करने का उनका जो समाधान है वो निकाला जा सके। तो लगातार कहीं ना कहीं प्रयास जुट चुके हैं, परंतु ये प्रयास तभी सफल हो पाएंगे जिस इसमें आम जनता जो है बढ़ चढ़कर अपना सहयोग देगी। और इसमें यही करना है कि हमें जितने भी प्रोटोकॉल्स हैं, चाहे वो मास्क पहनना है, सैनिटाइजर का उपयोग करना है, चाहे सोशल डिस्टेंसिंग की बात करें, उसका खास तौर पर जो ख्याल रखने की जरूरत है। तो इस अपडेट में बस इतना ही। जुड़े रहे The Earth News के साथ।